नमस्कार मैं हो दिवय बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है 16 माई दिन गुरुवार खबरों के उबरने से पहले एक नजर सुर्खियों पर वहतर अंक वाले नियोज़त सिर्शकों को सहरी स्कूरों में किया जाएगा तैना नीट एक्जाम का पेपर लीक मामला पहुँचा पटना हाई कोड पॉली हाउस और सेड नेट से मिलेंगे गिलाब बिहार में आज एक बार फिर 40 डिग्री के पार पहुँच सकता है तापमार चांद पर इस जगा उतरेगा चंद्रियान चार हैदराबाद की टीम को प्ले आउफ में मिल सकती है जगा अब चलिए भरते हैं अब तक के 25 बरी खब्रक्री और विस्तार से इस नीजी कंपनी में बारवी पास लोगों के लिए निकली भरती असोसियेट और सीनर असोसियेट के पोश्ट पर बिजनस प्रोसेस मैनेजमेंट कंपनी डब्लू एनस ने भरती निकाली है जॉब लोकेशन गुरू ग्राम में है इस भरती के लिए आविदन करने वालों मिदवारों को बारवी पास होना जरूरी है भरती के लेक्शों को मिदवारेश के अधिकारिक पैपसाइट ॥्ट्ट्प्स लेस्लेस www.wns.com पर जाकर आविदन कर सकते हैं भरती से संबंदित, सर्टिक और अधिक जानकारी के लिए इसके दिस सूचना या अधिकारिक पैपसाइट को जरूर देखे वहतर अंक लाने वाले नियोजित सिक्षकों को सहरी स्कूलों में किया जाएगा तैनाद सक्समता परिक्षा में वहतर अंक लाने वाले सिक्षकों को सहरी छेतर के स्कूलों में पदस्थापत करने का फैसला लिया गया है इसी के आधार पर नियोजित सिक्षकों के स्कूल आवंटन की तैयारी में सिक्षा विभाग जुटा हुआ है दोगसबा चुनाव के बाद इन सिक्षकों के पदस्थापना की प्रक्रिया शुरू कर दी जाएगी इसलिए कर विभाग की ओर से तैयारी की जा रही है साथ ही ग्रामीन थेत्रों के स्कूलों के रिक्त पदों की अलग-अलग गरना भी की जा रही है इस संबन में सभी जलों को पूर्व में ही जरूरी जिसा निर्देश दिये गया थे आपको बता दे कि स्कूलों का वंटन सौफ्ट वेर के माध्यम से किया जाएगा इसके पहले सिक्षकों और रिक्त पदों की सूजी को क्रमवार तरीके से सौफ्ट वेर में अप्लोड की जाएगी बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे सिप्रा मिस्रा के बारे में सिप्रा मिस्रा को सिक्षा के छेत्र में सरानिय कारे के लिए जाना जाता है ये मूल रूप से बिहार के पुर्णिया जले की रहने वाली है, ये राज़्टे सिक्षक पुरसकार से भी सम्मानित हो चुकी है, इस पुरसकार के लावे नहें वर्स 2019 में, राजस्तर के सिक्षक पुरसकार वर्स 2020 में NML द्वारा Best Science Teacher Award भी मिल चुका है, सिक्षा चेतर में लोग इनके Innovative और Creative तरीके से बचों को परहाने के लिए जानते हैं, नीड एक्जाम का पेपर लीक मामला पहुचा पटना High Court, नीड परिक्षा का पेपर लीक मामला पटना High Court पहुच चुका है, High Court में लोग हितियाजिकार दायर करके पेपर लीक की जांच CBI से कराने की मां कुछ हात्रों का भवस्य खत्रे में हैं चात्रों के भवस्य के साथ खेले का अधिकार किसी को भी नहीं है सालों के मेहनत पर कठोर कारवाई करने वालों के बिहार में जल्द लगेगी नीमोनिया की वैक्सीन PCV 10 वैक्सीन 10 तरह के नीमोनिया, सीरो टाइप पर प्रभावी है वही नई वैक्सीन 14 सीरो टाइप के खिलाफ ये सुरक्षा प्रदान करेगी इस वैक्सीन को हैदराबाद में बनाया गया है निर्मादा कंपनी बायो लॉजिकली लिम्टेट कंपनी की ओर से इसे तयार किया गया है इसकी गुनवता अंतराष्टे अस्तर की है ये वैक्सिन पहले की ही तरह 6 से 14 सब्ता में दी जाएगी साथ ही तीसरी बूस्टर 9 महिने पर लगाई जाएगी बिहार में जून से निमोनिया वैक्सिन लगने की शुरुआत हो जाएगी मालूम हो कि पहली दूसरी और तीसरी खुराग से बच्चों को किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं होगा पॉली हाउस और सेड नेट से मिलेंगी ये लाब बिहार सरकार के ओर से कसानों के लिए कई तरह के लाब दिये जाते हैं पॉली हाउस और सेड नेट से कसानों को कई तरह के फायदे पहुंचते हैं जैसे कि इससे 90% तक की टाकरमन में कमी आ जाती है इसके साथ ही ड्रीप से चाय के द्वारा 90% जल का बचाव भी हो जाता है जिसे दापमान में भी 3-5 डिगरी तक की गिरावट आती है पॉली हाउस और सेड नेट की मदद से कसानों की आयट दोगुनी हो जाती है इसके लिए बिहार सरकार 50% तक का मुआफजा प्रदान करती है पॉली हाउस के लिए 925 रुपे प्रती वर्ग मीटर और सेड नेट के लिए 710 रुपे प्रती वर्ग मीटर की आर्थिक सहायता दी जाती है चांद पर इस डगा उत्रेगा चंद्रियान 4 चंद्रियान 3 की सफलता के बाद अब अंतरेक्ष अनुप्रयोग केंद्र के निदेशक निलेस दिसाई ने चंद्रियान 4 के बारे में जानकारी साजा की है भारत का महत्व कांग्षी चंद्रियान 4 मसन का उद्देश से चंद्रमा की चटानों और मिट्टी को वापस लाना है चंद्रमा की सधय पर सिर्फ सकती बिंदू के करीब चंद्रियान 4 उतरने का प्रयास करेगा इस रोकी भविसे की चंद्र अन्वेशन योजनाओं पर दिसाई की हाल में हुई प्रस्तूती के कारण ये जानकारी सामने आई है चंद्रमा 3 के विकरम लेंडर के उतरने का अस्थान सिर्फ सकती पॉइंट चंद्रमा के दक्षने धृफ के निकट होने और अस्थाई रूप से छाया वाले छेत्रों के उपस्तिती के कारण महत्वपूर्ण वैग्यानिक रूची का अस्थल है यहाँ पर जल बर्फ जमा कर सकते हैं नालंदा में चार प्रत्यासियों का नावंकन रद नालंदा में लोकसवा चुनाव को लेकर नावंकन की प्रक्रिया खत्म हो गई है मालूमों कि इसके बाद चार प्रत्यासियों का नावंकन कैंसल किया गया है इस क्रूटनिंग की दोरान चार अभ्यरतियों के नामंकन को रद किया गया है वहीं 19 प्रत्यासियों का नामंकन पत्रिस सही पाया गया है इस कारण 29 प्रत्यासियों के बीच यहां पर चुनावी मुकाबला होने जा रहा है 17 माई तक नामों की बापसी संभब हो पाएगी आपको बदा दे कि नामंकन अबधी तक 33 प्रत्यासियों ने अपना परचा दाखिल किया था 17 माई के बाद निर्दलिये प्रत्यासियों को सिंबल का वितरन किया जाएगा मनोज वाजपी ने दक्षन भारत के फिल्मों की बॉलिवूड से अधिक चलने की वजह बताई बिहार के मनोज वाजपी अपनी आगामे फिल्म भाईया जी के रिलिस के लिए तैयार है अभिनेता ने हाली में इंटर्व्यू की दौरान बॉलिवूड बनाम साउथ सिनेमा की बहस पर खुल कर चर्चा की है इस दौरान इन्होंने कहा है कि हिंदी फिल्मों के दर्सक को चौछ और देखना चाहते है एक्टर ने कहा है कि अभिनेता और फिल्म निर्माता हूं सही तो द्योग के लोगों को संकीत समझना चाहिए मनोज वाजपी ने दर्क्षन फिल्मों की तारीफ करते हुए कहा है कि उनकी फिल्मों की कहान या पूरी तरह से उनकी अप और सांस्क्रितिक रूप से नहें थे प्लेटफॉर्म टिकट इस कारण से लेना है जरूरी भारती ट्रेन से रोजाना कई लोग सफर करते हैं वही कई लोग ऐसे होते हैं जो अपने रस्तेदारों या परिवार वालों को इस टेशन छोड़ने के मकसद से आते हैं लोगों को ये जानना बेहादी जरूरी है कि प्लेटफॉर्म टिकट को कब और क्यू लेना चाहिए जानकारी के नुसार अगर आप किसी को भी छोड़ने के लिए जाते हैं तो आपको टिकट लेना जरूरी होता है इसकी कीमत 10 रुपे होती है इस टिकट की वैलिडिटी दो घंटे की होती है मालूम हो कि लोगों की भीर को कम करने के लिए ये टिकेट लोगों को दिया जाता है ऐसे में जो लोग स्टेशन के अंदर आते हैं उन्हें प्लेटफॉर्म टिकेट लेना निवार है वहीं इस टिकेट को नहीं लेने पर आप पर 250 रुपे तक का जुल्माना लगाया जा सकता है बिहार पैटन में आज हम बात करेंगे तक स्री पटना साहिब के बारे में इसे लोग स्री हर्मिंदल साहिब या फिर पटना साहिब के नाम से भी जानते हैं यह गुरुद्वारा पटना साहिब के पास सिख आस्ता से जुरा एक महत्वपूर्ण धार्मिक और एतिहासिक अस्तल है यहीं पर सिखों की दस्वेग गुरु स्री गोविंद से इंका जन्म हुआ था पासपूर्ट बनवाने वाले लोगों की संख्या में 62,000 तक की हुई कमी बीते साल पासपूर्ट बनवाने वाले लोगों की संख्या में 62,000 तक की कमी दर्ज हुई है साल 2022 में 4,55,469 लोगों ने पासपूर्ट के लिए आवेदन किये थे इसमें से कागजाद और फुलिस की वेरिफिकेशन के बाद 4,55,469 लोगों के पासपोर्ट जारी किये गया है साल 2023 में इसके लिए 4,5,721 आवेदन मिले है इसकी जांच और वेरिफिकेशन के बाद 3,86,469 पासपोर्ट को जारी कर दिया गया है आपको बता दे कि आवेदन देने वाले लोगों की संख्या कोरोना काल में बहुत तेजी से घट गई थी हज यात्रियों के लिए इस दिन औरान भरे की पहली फ्लाइट इस साल 26 मई से हज यात्रा की शुरुवात होने जा रही है ये मई से संभावित है इसके लिए बिहार की गया अंतराष्टे हवाई अड़े से राजु के करीब 1083 आजमी ने हज जिदहा के लिए रवाना होंगे इसमें करीब सभी औसतन 60 से 70 साल आयू वर्ग के लोग हैं आपको बता दे कि गया अंतराष्टे हवाई अड़े पर परियाप्त रजाकार होंगे ये हज यात्रियों की सुवदा को अप्लब्त करवाने के लिए मौजूद रहेंगे हज यात्री 26 मई से हज यात्रा के लिए रवाना होंगे फ्लाइट के प्रस्थान का समय सुभर के सारे 5 बजे निर्धारित की गई है प्रतेक फ्लाइट में लगभग 144 यात्री प्रस्थान करेंगे वहीं बता दे कि हज यात्रीों को मैनेंजाइटिस का टीका भी लगेगा बिहार के 1000 से अधिक संस्कूलों के खिलाफ होगी कारवाई बिहार के सक्षा विभाग के नुसार संबंदित संस्कूल्थ विद्याले की ओर से अभिले को प्लब्द कराने में रूची नहीं दिखाई जा रही है इस कारण विभागी अस्तर पर अब संबंदित विद्यालों पर कारवाई करने का आदेस जारी किया गया है इन स्कूलों में करीब 13,000 सक्षक और कर्मियों का पंचम और कस्टम वेतन पुनरेक्षन के अनुरूप वेतन निर्धारित होगा बिहार सरकार को अभिले को प्लब्द नहीं कराने वाले 1669 संस्कूलों पर कारवाई की जाएगे सक्षा विभाग की ओर से संबंदित जला सक्षा अदिकारियों को आवशक दिसा नर्देस दिये गया है बिहार में आज एक बार फिर 40 डिगरी के पार पहुँच सकता है तापमार बिहार में बारिस का दोर थमने के बाद लोग फिर से गर्मी से परिशान होने लगे है हीट वेव का सलसिला एक बार फिर से शुरू हो चुका है आज प्रदेस का मौसम सुस्क रहने की संभाव ना जताए गई है प्रदेस में पश्चम चंपारन, पूर्वी चंपारन, गोपाल गंज, सिवान, सारन, कैमूर, रोहतास, बकसर, भोजपूर और अंगाबाद, अरवल और गया जिले में गर्म हवा चलने की संभाव ना जताए गई है प्रदेस में आज का धितम तापमान 40-42 दिग्री तक देखने को मल सकता है, वही नियुतम तापमान 26-28 दिग्री रहने की संभाव ना जताए गई है बाजार में विखने वाले पपीते को अकवार में लपेट कर रखने का जाने कारण माजार में बिखने वाले पपीते को अकबार में लपेट का रखा जाता है इसके पीछे कारण छिपा हुआ है दरसल कागज में लपेटने के कारण पपीता को जल्दी से पकने में सहायता होती है कागज एक नियंतरित वातवरन प्रदान करता है इस कारण पपीता में प्राकर्तिक गैस एथलीन की मातरा बढ़ जाती है एथलीन एक प्राकर्तिक हार्मोन है ये फल को जल्दी और सामान रूप से पकने में काफी मदद करता है इसके अलावे कागज पपीता को धूप और अत्रिक्त नमी से बचाता है इससे फल की ताजगी भी बरकरा रहती है साथ ही वो जल्दी से जल्दी खराब भी नहीं होता है पटना में सराप की साथ तसकर गिरफतार पटना में नदी थाना छेतर में पुलिस ने गुप्त सूचना के आधार पर कारवाई की है पुलिस ने 189 पीस के इन बियर 105 बोतल देसी और 14 बोतल विदेसी सराप को बरावत किया है आपको बता दे कि थाना प्रभारी राजु कुमार के नेतरित्म में पुलिस की टीम डेडियो स्टेशन छेतर में गस्ती पर थी इस दौड़ान पुलिस को सूचना मिले की तसकरों ने ट्रेन पूलिंग करके सराप को ट्रेन से नीचे उतारा है सूचना के आधार पर पुलिस ने तवरित कारवाई की और रिडियो स्टेशन के सामने रेलेल बे लाइन के पास से तसकरों को पकर लिया तलासी के दोरान इनके बैक से अलग-अलग ब्र Catch के बोधलों को जब्त किया गया है तेजस्वी आदम ने एक बार फिर प्रधान मंतरी मोधी पर बोला हमला बिहार विधान सभा के नेता प्रतिपक्षू तेजस्वी आदम ने एक बार फिर से पीए मोधी पर जमकर हमला बोला है उन्होंने कहा है कि पीए मोधी की गलत नीतियों के कारण आज देश के 25 करोर युवा बेरोजगार हो चुके हैं वहीं 22 साल से लोगों को रिटार कर रहे हैं बिहार विधान सवा के नेटा प्रतिपक्ष ने आगे कहा है कि मुझे विश्वास है कि वो अपनी बनाई हुई नीति के आधार पर खुद भी मार्ग दर्शन मंधली में बैठेंगे तेजस्वी आदम ने कहा है कि देश की जनता जानती है कि पीए मोधी ने पिछले 10 साल से किस तरह से काम किया है किस तरह से देश में बेरोजगारी और गरीबी में इजाफा हुआ है भाजपा की राष्ट्य अध्यक्स राजजद और कॉंग्रिस पर जमकर बरसे भाजपा की राष्ट्य अध्यक्स राजद और कॉंग्रिस पर जमकर बरसे बिहार में सिभर जिले में भाजपा के राश्ट्रे अध्यक्स, जेपी नड़ा, कॉंग्रेस और राज़त पर जम कर बरसे हैं बीजेपी के राश्ट्रे अध्यक्स ने जदियों के प्रत्यासी लबली आनंद के लिए वोट अपील करते वे विपक्षी गठबंदर पर निसानत साधा है और कहाई कि आज़ेडी का मतलब आज़ से रिस्त्वत खोरी जेसे जंगल राज और डी से दलदल है इसके अलावे कॉंग्रिस के घोटालों का जिक्र करते वे उन्होंने कहा कि चाहे पाताल हो या फिर अंत्रिक्ष और जमीन में कॉंग्रिस ने हर जगा घोटाले किये हैं इन्होंने ऐसी कोई भी जगा नहीं चोरी है जहां पर इन्होंने घोटाला नहीं किया है जदियों की पुर्व विधायक पूनम देवी ने थामा कॉंग्रिस का हाथ लोगसवा चुनाव के बीच पार्टी की नेताओं का इधर से उधर जाने का सिलसला जारी है इसे बीच नितीष कुमार की पार्टी जदियों को बड़ा जटका लगा है जदियों की पूर विधायक पूनम देवी ने कॉंग्रिस का हाथ थाम लिया है कॉंग्रिस की प्रदेश अध्यक्स अखिलेश प्रसाद सिंख ने इने पार्टी की प्राजमिक्ता सदस्ता दिलाई है पूनम देवी के बारे में आपको बता दे कि इन्होंने साल 2005 से लेकर साल 2020 तक लगातार 15 सालों तक खगरिया सदर विधान सबाथ छेतर से विधायक रह चुकी है साल 2020 में वो चुनाव हार गई थी पूनम देवी का जदियों में काफी दबदबा देखने को मिलता था लेकिन आप इन्होंने कॉंग्रिस का दामन थाम लिया है अनन्त सिंग ने सीम नितीश को लेकर किया ये दावा मुकामा के पूर्व विधायक अनन्त सिंग ने सीम नितीश कुमार को लेकर ये दावा किया है उन्होंने कहा है कि निदीश कुमार की तरह बिहार में कोई भी मुख्यमंत्री पैदा नहीं हुआ है और ना ही कोई पैदा होगा उनके पास कोई पारिवारिक जिम्मेदारी नहीं थी उन्हें ना ही बेटे को देखना था और ना ही घर को देखना था मुखे मंतरी निदीश कुमार के भाई आज भी दवाई बेचते हैं निदीश कुमार जन्ता के दिवाने हैं वो एक-एक काम में रात और दिन लगे रहते थे लालू यादब के सासनकार में दिली में नौकरी करने वाले परिजनों को उठा लिया जाता था हैदराबाद की तीम को प्लेओफ में मिल सकती है जगा आईपेल दोजाद 24 में आज संडाइजर्स हैदराबाद और गुजराद की तीम की ठककर होने वाली है इस मुकाबले को जीत कर हैदराबाद को प्लेओफ में जगा मिल सकती है दूसरी और गुजराद की टीम प्लेओफ से बाहर हो चुकी है आज का मैच हैदराबाद को प्लेओफ का टिकट दिला सकता है दूसरी और गुजराद की टीम अपनी प्रतिस्टा बचाने के लिए खेलेगी सन्राइजर्स हैदराबाद की 12 मैचों में 14 अंग हैं जबकि ये टीम अधिकतम 18 अंग हासल कर सकती है इसके बाद ये टीम सीर्स 2 में अपनी जगा कायम कर सकती है कई कार्णों से दर्ज है भारत त्यास में आज की तारीक 16 माई वर्स 1906 में भारत और इंग्लैंड की बीच टेलेक्स सेवा की शुरुवात की गई थी आज के दिन वर्स 1975 में एक महिने पहले हुए जन्मत संग्रा के परिनामों के आधार पर सिक्किम ने अपनी राजसाही को समाप्त कर दिया था और भारत का 22 वा राज्य बन गया था और 16 वे लोगसभा चुनाव में 282 सीटों के साथ भारतिय जन्ता पार्टी सबसे बरी पार्टी बन कर उपरी थी आज के दिन अराश्ट्री डेंगू दिवस और अंतराश्ट्री प्रकास दिवस मनाते हैं गूगल सर्च पर अब लोगों को मिलेगा बहतर एक्सपीडियन्स गूगल को लेकर कई बरे आलान किये गये हैं एक इविंट में गूगल ने जनरेटिव याई मॉडल जेमिनी को एक्सपेंड किया है साथ ही उसे सर्च को बहतर बनाने में इस्तिवाल किया जाएगा अब लोगों को सर्चिंग में बहतर एक्सपीडियन्स प्राप्त हो सकेगा इसके साथ ही वीडियो सर्च की मदद से सर्चिंग नेक्स्ट लेवल की हो सकेगी इसके लावे यूजर्स की प्लैनिंग भी बहतर ढंक से हो सकेगी गूगल के नया अपडेट के बाद दोगों को काफी फायदा पहुँचने वाला है गूगल की ओर से AI ओवर्व्यूस को जारी किया गया है हाला कि गूगल का ये नया फीचर अभी तक सिर्फ अमेरिका के लिए है बाद में से अने देशों के लिए भी जारी किया जाएगा SBI ने FD ब्याजदरों में की बरहोतरी SBI ने अपने करोरों गुरांकों को बरा तोफ़ा दिया है भारतिय स्टेट बैंक ने ब्याजदर को बरहा दिया है नई FD दरे बीते दिन से प्रभावी है SBI की ओर से अपने गुरांकों के लिए 46-189 दिन, 180-210 दिन और 211 से एक साल के लिए कम अबधी पर ब्याजदरों में 25-75 आधारंकों की बरहोतरी की गई है मालूम हो कि बैंक की तरब से आकरी बार 27-27 को FD पर ब्याजदरों में बरहोतरी की गई थी फिलहाल सीनियर सीरिजन के लिए बैंक ने समान अबधी पर 5.25 फीजदी से बढ़ा कर 6 फीजदी किया है हम प्रति दिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे उसको जवाब बताएंगे जो कि BPSC बिहार पुलिस दरोगा समेत SLC जैसे ने प्रतोगी परिक्षाओं में काम आएंगे हाली में भारत और भुटान के बीच पांच भी संयुक्त सीमा सुल्क समो की बैठक कहा है उजित हुई है ऑप्सन है बैंगलोर ऑप्सन भी है लद्दाक ऑप्सन सी है सिमला ऑप्सन दी है जम्मु कसमीर इसका संयुतर है लद्दाक हाली में अंतर राश्टी नर्श दिवस कब मनाया गया है ऑप्सन ए है 10 मई ऑप्सन भी है 12 मई ऑप्सन सी है 11 मई ऑप्सन दी है 14 मई इसका संयुतर है 12 मई हाली में भारत और किस देश के द्वारा राजनाइक पासपोर्ट के लिए वीजा छूट समझोधे पर हस्ताक शर किये गए हैं ऑप्सन ए है UAE ऑप्सन भी है सिंगापूर ऑप्सन सी है मोल्डोवा ऑप्सन दी है मौल्दी इसका संयुतर है मोल्डोवा देश की किस राजे है इसका संयुतर है बिहार स्वत अंतर भारत का पहला चात्र अंदूरन कहां हुआ था ओप्सन ए है दिल्ली ऑप्सन भी है पटना है ऑप्सन सी यह लाहवाद ऑप्सन डी अलिगर इसका सहीं तरह पटना बीते दिन हमायद और पुझे के सवाल का आप लोगों में से बहुत चारे लोगों ने अपना जवाब हमें मारे कॉमेंट सक्षन बॉक्स मिली कर दिया था जिनोंने हमायद और पुझे के सवाल का जवाब दिन के नाम है इसके साथ ही बरते आज के सवाल क्यों राजकर सवाल है भारत की मौझूदर राजनीती में आपके पसंदीदा नेता कौन है हमें कॉमेंट में लिक का जरूर बताएं आज के लिए बिहार की तमाम खबरों के साथ मनने के लिए देखते रहे बिहारी नियूर और साथ ही अगर आप यूटूब से देखने हैं तो चनल को लाइक करने और सब्सक्राइब और अगर आप फेस्बूक से देखने हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद